नमस्कार, मैं हूं संजना और हम लोग देख रहे हैं बिहार शिक्षक भर्ती से संबंधित GK/GS. GK/GS में हम लोग भूगोल देख रहे हैं और भूगोल में हम लोग भारत की मिट्टी या फिर मृदाओं को देखेंगे, सॉइल ऑफ इंडिया को देखेंगे। तो इस वीडियो में हम लोग सॉइल ऑफ इंडिया पर डिस्कस करने वाले हैं। देख रहे हैं भारत की मृदाओं को, तो यहाँ पर सबसे पहले देखते हैं नीलाक्षण यानी कि लीचिंग को देखेंगे। लीचिंग क्या है? तो खनिज तत्वों का नीचे की ओर स्थानांतरण, यानी कि कैसे खनिज तत्व जो होते हैं वो मृदा के ऊपरी भाग से नीचे की ओर चले जाते हैं, तो उसका स्थानांतरण कैसे होता है, तो इसी चीज़ को क्या कहा जाता है, नीलाक्षण या फिर लीचिंग कहा जाता है। तो नीलाक्षण जो होता है यानी कि लीचिंग जो होता है वो दो तरह से होता है, एक शीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र में होता है और दूसरा उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र में होता है। पहला शीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र और दूसरा उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र में होता है। अब यहाँ पर हम लोग देखेंगे शीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र को। शीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र की अगर बात की जाए तो यहाँ पर क्या होता है, पॉडलाइजेशन होता है। क्या होता है? पॉडलाइजेशन होता है। और ये पॉडलाइजेशन में मृदा के ऊपरी सतह से क्षारीय अम्लों के साथ साथ पानी के साथ एल्यूमिनियम और फेरस भी क्या होते हैं, मृदा के नीचे स्थानांतरित हो जाते हैं। क्षारीय अम्लों के साथ साथ एल्यूमिनियम और फेरस भी क्या होते हैं कि पानी के साथ साथ मृदा के निचले स्तर पर स्थानांतरित हो जाते हैं। तो इसी को क्या कहा जाता है, पोडलाइजेशन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पोडलाइजेशन कहा जाता है। यानी कि मृदा के ऊपरी सतह से क्षारीय अम्लों के साथ साथ एल्यूमिनियम और फेरस का नीचे चले आना पोडलाइजेशन कहलाता है। और इस कंडीशन में सिलिकॉन जो होता है वो सिर्फ ऊपर बच जाता है। सिलिकॉन क्या होता है, ऊपर बच जाता है, यानी कि मृदा के ऊपरी सतह पर सिलिकॉन प्राप्त होता है। पोडलाइजेशन जो होता है ये शीतोष्ण आर्द्र जलवायु क्षेत्र में होता है और यहाँ पर शंकुधारी वनस्पतियां पाई जाती है। ठीक है, अब इसके आगे हम लोग देखते हैं उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र को। उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र की अगर बात करें तो यहाँ पर लेटराइजेशन होता है, लेटराइजेशन होगा। और यहाँ पर जो होता है मृदा के ऊपरी सतह से क्षारीय अम्ल के साथ साथ पानी के साथ सिलिकॉन जो होता है ये इसका स्थानांतरण हो जाता है मृदा के निचले स्तर पर। सिलिकॉन का क्या होता है, स्थानांतरण हो जाता है। तो इस कंडीशन में उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र में एल्यूमिनियम और फेरस जो होते हैं ये मृदा के ऊपरी सतह पर पाए जाते हैं। लेटराइजेशन जो होता है ये उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र में ही होता है। तो हम लोग देखें लेटराइजेशन जो होता है वो उष्णकटिबंधीय आर्द्र क्षेत्र में ही होगा और पोडलाइजेशन जो है ये शीतोष्ण आर्द्र क्षेत्र में ही पाया जाएगा।
अब देखेंगे हम लोग कैल्सीकरण या फिर कैल्सिफिकेशन को। कैल्सीकरण या फिर कैल्सिफिकेशन को देखते हैं कि ये क्या होता है। तो यहाँ पर हम लोग डायग्राम इसका देख रहे हैं कि यहाँ पर क्षारीय तत्व जो है ये ऊपर है, केशिकत्व क्रिया है, कैपिलरी एक्शन है, भूमिगत जल है। अब देखते हैं कि ये होता क्या है, इसको देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। यहाँ पर बोल रहा है कि कैल्सीकरण ऐसी प्रक्रिया है जिसमें मृदा के नीचे की परतों से ऊपर की परतों में कैपिलरी एक्शन द्वारा जल के साथ साथ क्षारीय तत्वों का भी स्थानांतरण होता है। यानी भूमिगत जल है, ये ये भूमिगत जल है, तो भूमिगत जल के साथ साथ केशिकत्व की क्रिया यानी कि कैपिलरी एक्शन के द्वारा, कैपिलरी एक्शन के द्वारा यानी कि ये जो होगा ये कैपिलरी एक्शन होगा, कैपिलरी एक्शन के द्वारा भूमिगत जल के साथ साथ जो क्षारीय तत्व मृदा के नीचे स्थानांतरित हो गए थे वो क्षारीय तत्व अब जल के साथ साथ क्या होंगे, मृदा के ऊपर स्थानांतरित होंगे। तो इसी चीज को कैल्सीकरण कहा जाता है या फिर कैल्सिफिकेशन कहा जाता है। इसके पहले हम लोग देखें कि क्षारीय तत्व नीचे की तरफ आ रहा था, अब इसमें क्या हो रहा है कि क्षारीय तत्व जो हो रहा है वो भूमिगत जल के द्वारा, उसके साथ साथ क्षारीय तत्व जो है वो मृदा के ऊपरी परत में जा रहा है, और किसके द्वारा, तो केशिकत्व क्रिया कैपिलरी एक्शन के द्वारा जा रहा है। देखेंगे भारत की मृदाओं को कि इसको कितने भागों में बांटा गया है। तो यहाँ पर I C A R Indian Council Agriculture Research, जिसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद भी कहा जाता है, इसके अनुसार भारत की मृदाओं को आठ भागों में बांटा गया है। और भारत की मृदाओं को आठ भागों में बांटा गया है, तो इसमें एक एक को हम लोग ध्यान से देखते चलेंगे। तो सबसे पहले होगा जलोढ़क मृदा, जिसको एलुवियल सॉइल भी कहा जाता है। इसका निर्माण जो है वो नदियों द्वारा लाई गई अवक्षेपों के निक्षेपण से होता है, यानी कि नदियों के द्वारा जो छोटे-छोटे कण मिट्टी बहा करके लाई गई लाई जाती है तो उसके द्वारा इस मिट्टी का निर्माण होता है। और इसमें दो तरह की मिट्टी होती है, एक खादर और दूसरी होती है बांगर। खादर मिट्टी जो होती है वो सबसे उपजाऊ जलोढ़क मृदा होती है, ये नई मृदा होती है और ये सबसे ज़्यादा उपजाऊ जलोढ़क मृदा होती है। जबकि बांगर जो होती है ये पुरानी जलोढ़क मृदा होती है। बांगर क्या होती है, पुरानी जलोढ़क मृदा होती है, और खादर जो होती है वो नई जलोढ़क मृदा होती है। तो बांगर की अपेक्षा खादर जो होती है वो ज़्यादा उपजाऊ होती है। अब यहाँ पर देखेंगे कि इस मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थ इत्यादि की कमी होती है। किसमें, तो जलोढ़क मृदा में नाइट्रोजन, फास्फोरस और कार्बनिक पदार्थों की कमी पाई जाती है इसमें, जबकि क्षारीय तत्वों की अधिकता होती है।
और इसमें क्या होता है, क्षारीय तत्वों की अधिकता पाई जाती है। विस्तार के लिए अगर देखा जाए तो इसका विस्तार कहाँ पर है, तो भारत का उत्तरी मैदान, उत्तरी मैदान जहाँ पर नदियाँ हैं, और दूसरा कहा जाता है नदी घाटी बेसिन, यानी कि जहाँ जहाँ पर नदियाँ होंगी वहाँ वहाँ पर इसका विस्तार होगा, क्योंकि नदियों के द्वारा ही क्या किया जाता है कि मृदाओं को बहा करके लाया जाता है, उसी मृदा को जलोढ़क मृदा कहा जाता है। देखेंगे काली मृदा को, ब्लैक सॉइल। काली मृदा जो है ये बेसाल्ट चट्टान के टूटने से बनती है। कौन से चट्टान के? तो बेसाल्ट चट्टान के टूटने से काली मृदा बनती है। ये कपास की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। काली मृदा जो होती है वो कपास की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। यहाँ पर आयरन तथा मैग्नीशियम के यौगिक टिटनिफेरस मैग्नेटाइट के कारण इसका रंग जो होता है वो काला हो जाता है। काली मृदा लाल मृदा के साथ में पाई जाती है, इसलिए काली मृदा को अंतःमंडलीय मृदा भी कहते हैं। काली मृदा में स्वतः जुताई का लक्षण भी होता है, यानी कि स्वतः जुताई यानी स्वयं से ही जुत जाना काली मृदा का लक्षण होता है। और इसका विस्तार यानी कि कहाँ कहाँ पर काली मृदा पाई जाती है, तो दक्कन ट्रैप में, मालवा का पठार और काठियावाड़ प्रायद्वीप में जो होता है वो काली मृदा पाई जाती है। अब देखते हैं लाल मृदा को, रेड सॉइल को। लाल मृदा जो है वो ग्रेनाइट तथा नीस चट्टानों के टूटने से बनता है। ग्रेनाइट चट्टान और नीस चट्टान के टूटने से लाल मृदा का निर्माण होता है। इसमें आयरन के ऑक्साइड के कारण इसका रंग लाल हो जाता है। इसके आगे देखेंगे कि जहाँ पर भी 200 सेंटीमीटर से अधिक की वर्षा होती है, यानी कि लाल मृदा का क्षेत्र हो और वहाँ पर 200 सेंटीमीटर से अधिक की अगर वर्षा होती हो तो वहाँ पर लाल मृदा का विकास जो होता है वो लैटेराइट मृदा में हो जाता है। यही लाल मृदा का विकास जो है वो लैटेराइट मृदा में हो जाता है। अब लाल मृदा कहाँ कहाँ पाई जाती है, तो छोटा नागपुर का पठार और तमिलनाडु कर्नाटक में लाल मृदा जो है वो पाई जाती है। छोटा नागपुर का पठार, तमिलनाडु और कर्नाटक में। देखेंगे लैटेराइट मृदा को। लैटेराइट मृदा जो है ये उष्णकटिबंधीय प्रदेशों में पाई जाती है जहाँ भारी वर्षा होती है। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में जहाँ भारी वर्षा होती है वहाँ ये पाया जाता है। भारी वर्षा के कारण सिलिका और चूना निक्षालित होकर के नीचे चला जाता है। इस चीज़ को हम लोग पहले पढ़े हैं। तो सिलिका और चूना क्या हो जाता है, निक्षालित हो जाता है, जबकि एल्यूमिनियम तथा फेरस क्या होता है कि सतह पर बने रहता है। सिलिका के अभाव में, यानी कि सिलिका जब नीचे चला जाता है तो उसके अभाव में ऊपरी परत जो होता है वो सख्त हो जाता है इसका, और इस मिट्टी से ईंटों का निर्माण किया जाता है। यानी लैटेराइट मृदा से ही ईंटों का निर्माण किया जाता है और तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल के क्षेत्र में काजू की खेती के लिए ये मृदा महत्वपूर्ण मानी जाती है। लैटेराइट मृदा का विस्तार जो होगा वो कहाँ होगा? तो प्रायद्वीपीय पठार के ऊंचे क्षेत्र में, जैसे कि कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु में ये मृदा जो है ये पाई जाएगी। अब देखेंगे मरुस्थलीय मृदा को। मरुस्थलीय मृदा की बात करें तो ये मरुस्थलीय क्षेत्रों में पाई जाने वाली मृदा है, यानी मरुस्थलीय मृदा जो है वो मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाती है। यहाँ पर कैल्सीकरण के द्वारा, हम लोग इसके पहले देखें कैल्सीकरण, तो कैल्सीकरण के द्वारा क्षारीय तत्वों की मात्रा अधिक हो जाती है। यानी जब मरुस्थल है तो वहाँ पर पानी की कमी होगी तो नीचे से जब पानी ऊपर आएगा तो क्षारीय तत्व भी ऊपर आ जाएंगे और इस कारण से यहाँ पर क्षारीय तत्वों की मात्रा क्या हो जाती है, अधिक हो जाती है। लेकिन ह्यूमस और पानी की कमी के कारण इसमें क्या होता है, ये मृदा कम उपयोगी होती है। इसके आगे देखेंगे पर्वतीय मृदा। पर्वतीय मृदा जो होती है ये अम्लीय मृदा होती है और ये चाय तथा कॉफ़ी के लिए उपयुक्त मानी जाती है। चाय और कॉफ़ी के लिए अम्लीय मृदा जो है ये बहुत ही अम्लीय मृदा सॉरी पर्वतीय मृदा बहुत ही उपयुक्त मानी जाती है। इसके आगे देखते हैं क्षारीय मृदा। क्षारीय मृदा को ऊसर मृदा भी कहते हैं। क्षारीयता की समस्या से निपटने के लिए इसमें जिप्सम डालने की सलाह दी जाती है। इस मिट्टी में जिप्सम डालने की सलाह दी जाती है, क्यों? क्योंकि क्षारीयता की समस्या से निपटने के लिए। आप देखते हैं पीट मृदा, इसको हाइड्रोमॉर्फिक मृदा भी कहते हैं। तटीय क्षेत्रों में ये पाई जाने वाली मिट्टी है और इस मिट्टी में नमक या क्षारीय तत्वों की मात्रा क्या होती है, अधिक होती है। इस मिट्टी में नमक तथा क्षारीय तत्वों की मात्रा अधिक पाई जाती है। तथ्यों को विविध तथ्यों में परिवहित मृदा कौन सी होती है, यानी कि एक जगह से दूसरे जगह कौन सी मिट्टी जाती है, तो जलोढ़क मृदा जो कि नदियों के द्वारा, मरुस्थलीय मृदा जो कि हवा के द्वारा एक जगह से दूसरे जगह जाती है। हेलोफाइट किसे कहते हैं, तो समुद्री क्षेत्र के जो पौधे होते हैं उसे हेलोफाइट कहा जाता है। केरल और महाराष्ट्र में लैटेराइट मृदा पाई जाती है। चट्टानों के अपक्षयन को मृदा का निर्माण होता है। चट्टानों के अपक्षयन से मृदा का निर्माण होता है, यानी कि चट्टान जो होते हैं वो गर्म होते हैं, फिर उस पर बारिश होती है और इस तरह से वो चट्टान बड़े बड़े टूटते हैं, तो उनके टूटने से क्या होता है, मिट्टी का निर्माण होता है। चट्टान के अध्ययन को पेट्रोलॉजी कहा जाता है। चट्टान का जिसमें अध्ययन किया जाता है उसे पेट्रोलॉजी कहा जाता है। तो इस प्रकार से हम लोग भारत की मिट्टियों को देख लिए और भारत की जो भी महत्वपूर्ण मिट्टियां हैं और कौन सी कहाँ पर पाई जाती है, तो उस चीज़ को हम लोग देख लिए हैं यहाँ पर। आप लोग इस क्लास को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। तब तक धन्यवाद।